नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि India के पास में अग्नि सीरीज की कई मिसाइल है। अग्नि वन से लेके टू, थ्री, फोर और अग्नि फाइव तक India बना चुका है, इसके Test कर चुका है और इसका प्रोडक्शन भी ऑलमोस्ट हो चुका है। ऐसे में दोस्तों ये भी कयास लगाए जा रहे थे कि अग्नि सिक्स भी India बना रहा है और कुछ एक जगह पर यह भी खबर आई थी कि इसकी रेंज दस हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा है। लेकिन दोस्तों आज हम अग्नि वन मिसाइल के ही एक वर्जन के ऊपर बात करेंगे जो कि दोस्तों बिल्कुल नया है और इसका Test भी जल्द ही होगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों एक्सप्रेस न्यूज सर्विस की अगर हम रिपोर्ट को माने तो नई मिसाइल अग्नि वन मिसाइल का ही एक Upgraded वर्जन है जिसे अग्नि प्राइम का नाम दिया जा रहा है और ये बिल्कुल ही नई मिसाइल होगी और इसका एक इम्प्रूव्ड वेरिएंट होगा जिसका India जल्द ही Test कर सकता है। और इसकी रेंज की जहां तक बात है तो ये 1000 किलोमीटर से 1500 किलोमीटर की रेंज तक बताई जा रही है और ये अग्नि वन से कई चीज़ों के अंदर बेहतर होगी, ये ज़्यादा एजाइल होगी, फुर्तीली होगी और दोस्तों रोड के ऊपर भी इसको ले जाने में और ज़्यादा आसानी होगी, यानी कि इसकी मोबाइलिटी के अंदर भी बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट की गई है। अब दोस्तों बात यह है कि अग्नि प्राइम के अंदर ऐसा क्या खास किया गया है जो इसे अग्नि वन से बेहतर बनाता है। सबसे पहली बात, इसके अंदर कॉम्पोसाइट मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है जिससे दोस्तों ये लाइट हो गई है, यानी हल्की हो गई है, तो इससे दोस्तों ये ज़्यादा बड़ा वारहेड भी लेके जा सकती है। और साथ ही दोस्तों इसके अंदर सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये डबल स्टेज मिसाइल है जिसकी वजह से ये किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम को भेद सकती है, यानी कि उनकी पकड़ में नहीं आती, जबकि अग्नि वन मिसाइल के अंदर ऐसा नहीं था। और इसके वारहेड की बात करें तो बताया जा रहा है 1000 किलोग्राम का वारहेड इसके ऊपर है, जो कि कन्वेंशनल भी हो सकता है और न्यूक्लियर वारहेड भी हो सकता है। और दोस्तों ये कैनिस्टराइज्ड वर्जन भी हो सकता है जो कि दोस्तों बहुत ही बेहतर होता है मिसाइल को छुपाने के लिए और कहीं भी ले जाने के लिए। और दोस्तों ये समय समय पर अपग्रेडेशन होता रहता है। ये थर्ड जनरेशन की मिसाइल है। सबसे पहले हमने दोस्तों 1989 के अंदर अग्नि मिसाइल को डेवलप किया था, उसके बाद में 2009 के अंदर हमने और ज़्यादा इंप्रूवमेंट की थी और अभी ये प्राइम वर्जन तीसरा वर्जन है जिसे और ज़्यादा इम्प्रूव किया गया है। तो ऐसे में दोस्तों ओवरऑल ये बहुत अच्छी खबर है India के लिए, हमारी फोर्सेस के लिए और हम सभी के लिए कि हमारी मिसाइल और ज़्यादा बेहतर हो रही है और इससे दोस्तों दुश्मन को और ज़्यादा सोचना पड़ेगा इसका मुकाबला करने के लिए। धन्यवाद, जय हिंद।